जीला स्पेशल टीम की और से वांचित अपरादियों के खिलाफ चलाय जारे अब्यान के दोरान जीला स्पेशल पुलिस टीम ने खरवा फाइरिंग प्रकरण के वांचित आरोपी सूर्य गेंग के सदस्तिय को ग्रफतार किया है ग्रफतार आरोपी फकरुदिन उर्फ फकरु खान पुत्र शबीर खान निवासी भधाली खेडा अरजिय चोरहा पुलिस थाना मंडल जीला बिलवाडा है पुलिस थाना ब्यावर सदर के गाउं खरवा में एक सारवरजनिक कारेकरम के शुरू होने से पूर्व सूरेश गुजर अपनी गेंग सहीत पहुचा वे चोराय पर खड़ी बीड में फायर कर लोगों में दहशत फैला दी वे फरार हो गया जिसके कारण कारेकरम इस्तगित करना पड़ा था इस सम्मन में ब्यावर सदर थाना पर प्रकरन दर्च किया गया वे आरोपी वे उसके सातियों की तलाश की गई जिला इस्पेशल टीम वे ब्यावर सदर थाना पुलिस की सयुक टीम ने कारेवाही करते हुए सुरेश गुजरत था सूर्य गैंग के कई आरोपियों को हत्यार सहीद पकड़ने में सफलता प्राप्त कर गैंग का लगबक सपाय कर दिया था मगर इस पकरण में एक अंतीम आरोपी अभी भी फरार था जिसकी कोई जानकारी नहीं मिल रही थी आरोपी लगातार पुलिस से बचने के लिए मुंबई गोवा वे अन्ने स्थानों पर छिपता रहा पुलिस टीम लगातार पुकतावे पुष्ट जानकारी का संकलन कर आरोपी का पीछा करती रही लंबे समय से फरार आरोपी फकरू के विरूद माननीय नियाले दुआरा इस्ताय वारंट भी जारी क्या गया है तीन फरवरी को जिला इस्पेशल टीम को मुकबीर दुआरा आरोपी के एक इस्तान पर छुपे होनी की सटिक सूचना प्राप्त होने पर पुलिस थाना ब्यावर सदर की टीम के साथ जिला इस्पेशल टीम ने तुरन मुकबीर की बताई जगे पहुच कर सूर्य गैंग के सदस्य फकरू खान को दर्द वोजा इस प्रकार जिला स्पेशल टीम ने आतंग की प्रियाई बने सूर्य गेंग के मुख्य सरंगना सहीच सभी सदस्यों को पकड़ने वे गेंग का आतंग खतम करने में महतुपूर सपलता प्राप्त की है पुलिस टीम में सदर्थाना अधिकारी सूर्भान सिंग, जिला स्पेशल टीम के हैड कॉंस्टेबल जितेंदर सिंग, कॉंस्टेबल परवीन चौधरी, अज्य सिंग, सदर्थाना की कॉंस्टेबल हरेंदर कुमार, सुखपाल तता साइबर सेल के सुशिल कुमार आदिश श